Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 19 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF material है जिसमें आपको current affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF course संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। Which site is also known as the Angkor Wat of the North East? किस स्थल को उत्तर पूर्व का अंकोर वाट भी कहा जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, पेलिंग, तवांग, उनाकोटी या फिर चेरापूंजी। हाल ही में ये स्थल चर्चा में रहा है, तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। Angkor Wat of North East कहा जाता है इसे। ऑप्शन पेलिंग है, तवांग है, उनाकोटी है, चेरापूंजी। अच्छा, सेम क्वेश्चन मैं आपको टेलीग्राम पर भी डेली पोस्ट कर दिया करूंगा ताकि आपको आंसर भी मालूम चल जाए इनके आंसर क्या रहते हैं। तो इसलिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए current affairs funda नाम से, वहाँ पर डेली वाले क्वेश्चंस आंसर के साथ मैं आपके साथ शेयर कर दिया करूँगा। तो I hope आपने आंसर दे दिया होगा। Who has been named Mrs World 2022? Mrs World 2022 किसे नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, सरगम कौशल। तो भारत की सरगम कौशल ये जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करती हैं। इन्हें मिसेस वर्ल्ड 2022 चुना गया है और 63 कंट्रीज से जो कंटेस्टेंट आए उन्हें हराकर 21 साल बाद वापस भारत के पास ये टाइटल आ गया है। आपको बता दें, यूनाइटेड स्टेट्स की जो मिसेस वर्ल्ड 2021 रही हैं सेलिन फोर्ड, इन्होंने मिसेस कौशल को ये मिसेस वर्ल्ड 2022 का ताज पहनाया। ये यूनाइटेड स्टेट्स में ये सेरेमनी हुई है। आपको जानना चाहिए मिसेस पोलिनेशिया ये फर्स्ट रनर अप रही हैं और मिसेस कनाडा ये सेकंड रनर अप रही हैं। आपको जानना चाहिए भारत इससे पहले केवल एक बार ये टाइटल जीता था, साल 2001 में, जब डॉक्टर अदिति गोवित्रीकर ने ये खिताब अपने नाम किया था। तो इस बार 2022-23 का जो ये टाइटल हुआ, इसमें ये जज के तौर पर भी जो है जज के तौर पर इन्होंने सर्व किया इस वाले जो इस बार टाइटल हुआ ये।
G20 development working group meeting held in which city? G20 development working group की बैठक किस शहर में आयोजित हुई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी मुंबई है। तो आपको जानना चाहिए G20 development working group, इसकी 4 दिन की एक मीटिंग मुंबई में हाल ही में संपन्न हुई भारत की अध्यक्षता में। और ये जो मीटिंग है इसका जो एम था ये developing countries, least developed countries और आइलैंड कंट्रीज़, इनमें जो डेवलपमेंटल इश्यूज़ हैं उनको डिस्कस करना रहा। आपको जानना चाहिए कि जो डेवलपमेंट वर्किंग ग्रुप है इसको साल 2010 में इस्टेब्लिश किया गया था। अच्छा, हाल ही में हमने भी देखा था कि first G20 finance and central bank deputies meeting Bengaluru में संपन्न हुई है। तो G20 से संबंधित जितनी भी अब आगे मीटिंग चलती रहेंगी इनके वेन्यू आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। When is the International Migrants Day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 18 दिसंबर। तो आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 4 दिसंबर साल 2000 को ये प्रोक्लेम किया कि 18 दिसंबर को हम इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे सेलिब्रेट करेंगे। और इसका जो मेन थीम रहा है integrating migrants into the primary health care system, ये 2022 में इसका थीम रहा है। साथ ही आपको जानना चाहिए 18 दिसंबर को ही अरेबिक लैंग्वेज डे मनाया जाता है और भारत में हम 18 दिसंबर को माइनॉरिटीज़ राइट्स डे सेलिब्रेट करते हैं। India has received all 36 Rafale aircraft from France. In which year had India signed an intergovernmental agreement with France to buy 36 Rafale aircraft at a cost of around 60,000 crore rupees? Bharat को फ्रांस से सभी 36 राफेल विमान मिल चुके हैं। भारत ने किस वर्ष लगभग 60,000 करोड़ रुपए की लागत से 36 राफेल विमान खरीदने के लिए फ्रांस के साथ एक अंतर सरकारी समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 2016। तो आपको जानना चाहिए कि हाल ही में जो भारत को अपना लास्ट जो राफेल एयरक्राफ्ट है वो प्राप्त हो चुका है और फ्रांस से हमने 36 राफेल एयरक्राफ्ट रिसीव कर लिए हैं। और आपको ये भी जानना चाहिए कि ये जो राफेल एयरक्राफ्ट हैं ये अम्बाला हरियाणा और हासीमारा वेस्ट बंगाल में स्टेशनड हैं। अगर हम इसके इतिहास के बारे में बात करें तो भारत और फ्रांस ने 2016 में एक इंटर गवर्नमेंट एग्रीमेंट साइन किया था जिसके तहत 60,000 करोड़ रुपए की लागत से 36 राफेल फाइटर जेट्स भारत को फ्रांस प्रोवाइड कराएगा। तो अब ये 36 के 36 राफेल एयरक्राफ्ट भारत को मिल चुके हैं। आपको बता दें जो 5 राफेल जेट्स का जो फर्स्ट बैच था ये 29 जुलाई 2020 को भारत में पहुंचा था। ये 17 स्क्वाड्रन का पार्ट है ये जेट्स। अगर हम बात करें इनके बारे में तो 4.5 generation French twin engine canard delta wing multi role fighter aircraft हैं जिनको डिज़ाइन और बिल्ड किया है डसॉल्ट एविएशन ने।
Agni 5 is capable of hitting targets at a range of 5000 kilometre. Agni 5 5000 kilometre की सीमा में लक्ष्यों को भेदने में सक्षम है। तो क्यों ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया है? क्योंकि हाल ही में भारत ने अग्नि 5 बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। आपको बताते हैं एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है। इसकी रेंज 5000 किलोमीटर से ज़्यादा तक की है और इसे Abdul Kalam island of Odisha coast में टेस्ट फायर किया गया है। इसकी जो क्षमता है ये 5000 किलोमीटर की, जैसे कि मैंने आपको बताया। अग्नि 4 ये 4000 किलोमीटर तक की रेंज में टारगेट को हिट कर सकती है। अग्नि 3 3000 किलोमीटर की रेंज तक और अग्नि 2 2000 किलोमीटर की रेंज तक। आपको जानना चाहिए जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसका ये एक्सटेंडेड रेंज वर्जन है अग्नि 5, और Su-30 Mark 1 aircraft से इसको लॉन्च किया गया। In which year was the International Union for Conservation of Nature's Red List of Threatened Species founded? Recently, 3 medicinal plant species found in the Himalayas have made it to this list. पूछ रहे International Union for Conservation of Nature की Red List of Threatened Species किस वर्ष स्थापित किया गया था? हाल ही में हिमालय में पाई जाने वाली 3 औषधीय पौधों की प्रजातियों ने इस लिस्ट में जगह बनाई है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है 1964। तो आपको जानना चाहिए 3 मेडिसिनल प्लांट स्पीसीज जो कि हिमालय में पाई जाती हैं, इन्होंने IUCN red list of threatened species में अपनी जगह बनाई है। अगर हम इनके नाम देखें तो मिसोट्रोपिस पेरिटा, इसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया है। फ्रिटोरिया सिरहोसा, इसको वल्नरेबल कैटेगरी में, और डेक्टिलोरिजा हेटागिरिया, इसको इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। आपको जानना चाहिए जो ये International Union for Conservation of Nature's red list of threatened species है, इसको 1964 में स्टैब्लिश किया गया था और ये एक रिस्क स्टेटस प्रोवाइड कराती है, एनिमल है, फंगस है, प्लांट स्पीसीज है उनको। आपको जानना चाहिए ये जो स्पीसीज हैं इसके तहत 9 रेड कैटेगरीज में रखी जाती हैं, जैसे extinct, extinct in wild, critically endangered, endangered और vulnerable, near threatened, least concern, data deficient and not evaluated. और इसमें जो वल्नरेबल है, एंडेंजर्ड है और क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, इसका मतलब ये एक्सटिंक्शन की ओर जो है जाने का इनका खतरा है, एक्सटिंक्ट हो सकती हैं ये। यहाँ पर आप ये पूरा एक देख सकते हैं किस तरह से वैल्यूट किया जाता है। अच्छा, ये जो IUCN red list है इससे क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम में, इसलिए मैंने ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। अच्छा, ये ऊपर तो बात हुई थी तो 1964 में बनाया गया था इसको, जो ये थ्रेटेंड स्पीसीज की जो रेड लिस्ट है। बाकी आपको जानना चाहिए जो IUCN, इसकी स्थापना 1948 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर्स है ये ग्लैंड स्विट्जरलैंड में स्थित है।
Which of the following announced the launch of Women Entrepreneurship Platform 3.0 web portal to support women entrepreneurs in India? निम्नलिखित में से किसने भारत में महिला उद्यमियों का समर्थन करने के लिए महिला उद्यमिता मंच 3.0 वेब पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन सी नीति आयोग है। आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो पब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक है नीति आयोग, इन्होंने अनाउंस किया है कि हमने जो विमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं भारत में उनको सपोर्ट करने के लिए women entrepreneurship platform WEP 3.0 web portal launch किया है और 2.5 लाख विमेन, 2.5 लाख महिला जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको हम इसके तहत लाने का टारगेट रखते हैं। आपको जानना चाहिए जो global alliance for mass entrepreneurship है, GAME या गेम आप कह सकते हैं, ये इस प्लेटफॉर्म का प्रोग्राम मैनेजर रहेगा अगले 3 साल के लिए और इस पोर्टल को जो है डेवलप, ऑपरेट, मेंटेन करने का जिम्मा इसी के पास रहने वाला है। आपको जानना चाहिए जो ये WEP है, विमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म, इसको 2017 में कंसीव किया गया था और इसकी मिशन डायरेक्टर अन्ना रॉय हैं। बैकग्राउंड में आपको अगर थोड़ा साउंड सुनाई दे रहा है तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि आसपास क्या है ना, आजकल क्रिसमस का भी चल रहा है तो चर्च भी है आसपास, वहाँ से भी उनका भी सेलिब्रेशन चल रहा है, तो सुबह शुरू हो जाते हैं वो लोग, उनकी भी आवाज़ आ रही है। और मंदिर भी है पास में, तो वहाँ पर भी सुबह हनुमान जी का मंदिर है, सुबह सुबह ही आरती से शुरुआत हो जाती है 6:30, 6, 6:30 बजे, तो इसलिए थोड़ा बैकग्राउंड से हो सकता है आपको आवाज़ आ रही हो। शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के प्रतिनिधियों के लिए किस देश ने साइबर स्पेस फ्रंटियर्स की सुरक्षा पर एक व्यवहारिक संगोष्ठी का आयोजन किया? पूछ रहे हैं कि which country organised a practical seminar on securing the cyber space frontiers for delegates from Shanghai Cooperation Organisation member states. सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए है, इंडिया। देखिए आपको जाना चाहिए National Security Council Secretariat Government of India, इन्होंने Data Security Council of India DSCI के साथ मिलकर 2 दिन की एक प्रैक्टिकल सेमिनार जिसका जो टॉपिक रहा securing the cyber space frontiers, इसको ऑर्गेनाइज किया है। अच्छा, जो इसमें Data Security Council of India ये नॉलेज पार्टनर रहा है और ये जो securing the cyber space frontiers नाम की जो प्रैक्टिकल सेमिनार रही है किसके लिए लॉन्च की गई? जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि SCO member states और रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके लिए जो रैट्स से बिलोंग करते हैं। अब रैट्स का मतलब क्या है? रैट्स का मतलब है रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। ये SCO का एक अंग है, है ना, ये आप याद रखिएगा। SCO के अंतर्गत आता है ये रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। कई बार अलग से ही क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, PCS type exam में तो एक बार पूछा भी गया। आपको ये जानना चाहिए कि ये जो प्रैक्टिकल सेमिनार है ये one of the India's initiative है, इंडिया के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था 2019 में।
और SCO के रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, ये याद रखिएगा SCO से संबंधित है। अच्छा, SCO rats member states ये सभी हैं, कजाकिस्तान हो गया, China, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan and India. अच्छा, ये जो प्रैक्टिकल सेमिनार रही है थर्ड एडिशन रही है और इसका जो मेन फोकस रहा वो मेन फोकस ये रहा है कि हम एग्जामिन कर सकें और इस इशू पर डिस्कशन कर सकें कि जो सेपरेटिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट हैं, टेररिस्ट हैं, उनके द्वारा इंटरनेट का मिसयूज़ ना हो। Which edition of Youth Collab, Asia Pacific's largest youth innovation movement, was jointly launched by Atal Innovation Mission, Niti Aayog and UNDP India? Atal Innovation Mission, NITI Aayog और UNDP India द्वारा संयुक्त रूप से एशिया पैसिफिक के सबसे बड़े युवा नवाचार अभियान यूथ कोलैब का कौन सा संस्करण शुरू किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है, फिफ्थ। अच्छा, जो ये लिखा रहता है ना Atal Innovation Mission comma NITI Aayog, ये एक ही है, ठीक है। इसको एक ही हिसाब से पढ़ा करें आप, ये नहीं कि अटल इनोवेशन मिशन अलग है, फिर नीति आयोग अलग है, फिर UNDP India है। अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग का ये एक प्रोग्राम है, तो एक है ये पूरा अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग। चलिए जानते हैं यूथ कोलैब, इसका फिफ्थ एडिशन हाल ही में जॉइंटली लॉन्च किया गया है अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग और UNDP India के द्वारा। आपको बता दें जो यूथ कोलैब है ये एशिया पैसिफिक का लार्जेस्ट यूथ इनोवेशन मूवमेंट है। तो इस एडिशन के लिए जो एप्लीकेशंस हैं वो लॉन्च की गई हैं जो मिशन डायरेक्टर हैं अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग के डॉक्टर चिंतन वैष्णव इनके द्वारा, और मिस्टर डेनिस करी जो कि डिप्टी रेजिडेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं UNDP India के। आपको बता दें यूथ कोलैब ये इनिशिएटिव है जो भारत में 2019 में लॉन्च किया गया था UNDP India के द्वारा अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग के साथ मिलकर। तो इसके तहत क्या था, जो यूथ है तो उनको एनकरेज करना कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको प्राप्त करने के लिए कुछ यदि आप कुछ सोशल इनोवेशन कुछ कर सकें, है ना, जिनका जो है जो उनकी एप्लीकेशन है वो सिस्टम डेवलपमेंट गोल्स अचीव करने में मददगार हो, तो इस तरह की कुछ इनोवेशन आप लोग कर सकें, उसके लिए इन्हें एनकरेज करना यूथ को। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये यूथ कोलैब है इसको क्रिएट किया गया था 2017 में UNDP और सिटी फाउंडेशन के द्वारा। बाकी मैंने आपको बता दिया है कि इसका मकसद क्या रहता है, जैसे कि आप पढ़ भी सकते हैं, Youth CoLab is a multi-dimensional and multi-level response to tackle the challenges young people face by positioning youth at the forefront in finding solutions to global challenges tackling sustainable development goals.
Where is the headquarters of the Cotton Corporation of India located? Recently it signed an MOU with Texprocil. भारतीय कपास निगम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हाल ही में इसने टेक्सप्रोसिल के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। सही आंसर ऑप्शन सी मुंबई है। तो आपको जाना चाहिए एक MOU यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया Cotton Corporation of India CCI Limited और टेक्सप्रोसिल के बीच में, जिसके तहत जो कस्तूरी कॉटन इंडिया है वाराणसी, इसकी ब्रांडिंग की जाएगी, ट्रेसेबिलिटी और सर्टिफिकेशन में मदद की जाएगी। तो ये जो कोलेब्रेशन है, ये जो कॉटन फार्मर्स हैं उनको उनके प्रोड्यूस का जो एक्चुअल वैल्यू है वो दिलाने में मदद करेगा। आपको जानना चाहिए Cotton Corporation of India along with textile industry exporters, तो ये सभी मिलकर जो कॉटन फार्मर्स हैं इंडिया में, तो उनको एक वर्ल्ड मार्केट में एक जगह दिलाने के लिए इस पर कार्य कर रहे हैं। Cotton Corporation of India Limited की अगर हम बात करें तो एक सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है under the ownership of Ministry of Textiles Government of India. इसको 31 जुलाई 1970 को इनकॉर्पोरेट किया गया था under the Companies Act 1956। Pradeep Kumar Agarwal इसके CMD हैं और हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। Which railway zone won the first and second prize for energy conservation measures in railway stations category? किस रेलवे जोन ने रेलवे स्टेशनों की श्रेणी में ऊर्जा संरक्षण उपायों के लिए प्रथम और द्वितीय पुरस्कार जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है साउथ सेंट्रल रेलवेज। आपको जाना चाहिए President of India Shrimati Draupadi Murmu, इन्होंने National Energy Conservation Awards, National Energy Efficiency Innovation Awards, National Painting Competition prizes, ये सभी डिस्ट्रीब्यूट किए हैं on the occasion of National Energy Conservation Day जो कि 14 दिसंबर को मनाया जाता है। तो साउथ सेंट्रल रेलवेज इन्हें रेलवे स्टेशन कैटेगरी में एनर्जी कंजर्वेशन मेजर्स के लिए फर्स्ट एंड सेकंड प्राइज दिया गया है। तो फर्स्ट प्राइज इसमें दिया गया काशीगुड़ा स्टेशन जो कि हैदराबाद तेलंगाना में आता है, और सेकंड प्राइज दिया गया है Guntakal railway station Anantapur district Andhra Pradesh को। अगर हम बिल्डिंग कैटेगरीज की बात करें तो Ajmer workshop of North Western Railways इनको फर्स्ट प्राइज दिया गया है और सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट दिया गया है railway hospital Guntakal, electric traction training centre Vijayawada और डिविजनल रेलवे हॉस्पिटल प्रतापनगर को। Worker population ratio has increased from 46.8% in 2017-18 to what percent in 2020-21? श्रमिक जनसंख्या अनुपात 2017-18 में 46.8% से बढ़कर 2020-21 में कितने प्रतिशत हो गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है 52.6%।
तो देखिए, आपको जानना चाहिए जो वर्कर पॉपुलेशन रेशियो है WPR, ये 2017-18 में 6.8% रहा और अब ये बढ़कर 2020-21 में 52.6% रहा है। इसका मतलब क्या है कि ये इस चीज़ को दर्शाता है कि जो प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हैं उनमें लोगों का जो इंगेजमेंट है वो बढ़ा है। आपको जानना चाहिए जो डेटा है ये प्रोवाइड कराया जाता है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के तहत, जिसको कि कंडक्ट किया जाता है Ministry of Statistics and Programme Implementation के द्वारा। 2017-18 से ही ये सर्वे किया जा रहा है। आपको जानना चाहिए, अच्छा जो ये प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हैं इसमें लोगों का इंगेजमेंट बढ़ा है, तो इसके लिए सरकार ने 2-3 स्कीम बताई है कि हमने क्या क्या इनिशिएटिव लिए हैं। एक तो आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना है जिसे 1 अक्टूबर 2020 में लॉन्च किया गया था, क्योंकि कोविड-19 पेंडेमिक के कारण जिन लोगों का एम्प्लॉयमेंट छूट गया तो उसको रिस्टोर करने के लिए या फिर नया एम्प्लॉयमेंट पाने के लिए इसमें जो लोग हैं उनको इंसेंटिवाइज किया जाता है। अच्छा, बजट 2021-22 में production linked incentive scheme PLI scheme launch की गई, जिसका आउटले 1.97 लाख करोड़ रहा है। 2021-22 से 5 साल के लिए इसको लॉन्च किया गया है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है जिसमें आपको collateral free loans up to ₹10 lakh provide कराया जाता है, ताकि अपनी जो बिजनेस एक्टिविटीज़ है उनको जो micro and small business enterprises हैं वो एक्सटेंड कर सकें। साथ ही government of India prime minister street vendors Atmanirbhar Nidhi यानी कि PM Svanidhi scheme को भी 1 जून 2020 से इम्प्लीमेंट कर रही है, ताकि collateral free working capital loan provide किया जा सके स्ट्रीट वेंडर्स को कि वो अपना जो बिजनेस है उसको रीस्टार्ट कर सके। Which scheme has now been named as Pradhan Mantri Virasat का संवर्धन PM विकास स्कीम? किस योजना का नाम अब प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन PM विकास योजना रखा गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम। तो देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने अनाउंस किया है कि प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम यानी कि PMKKK इसको अब नामित किया गया है प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन यानी कि PM विकास स्कीम के नाम से। तो नाम चेंज कर दिया गया है। आपको बता दें अब जो ये स्कीम लॉन्च की गई है PM विकास, इसमें जो मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स की और स्कीम्स हैं जैसे कि सीखो और कमाओ, उस्ताद, हमारी धरोहर, नई रोशनी नई मंजिल, इन सभी स्कीम्स को इसमें इंटीग्रेट कर दिया गया है। आपको बता दें कैबिनेट द्वारा 15 फाइनेंस कमीशन का जो पीरियड है उसके लिए इसे अप्रूव की गई है इस स्कीम को। तो ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स से संबंधित है ये। United Nations recognized Namami Gange initiative as one of the top 10 world restoration flagships to revive the natural world. In which year was the Namami Gange program started? संयुक्त राष्ट्र ने नमामि गंगे पहल को गंगे पहल को प्राकृतिक को पुनर्जीवित करने वाली विश्व की 10 शीर्ष बहाली फ्लैगशिप पहलों में से एक के रूप में मान्यता दी है। नमामि गंगे कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 2014। तो देखिए यूनाइटेड नेशंस ने नमामि गंगे इनिशिएटिव को, नमामि गंगे इनिशिएटिव आप सभी जानते हैं, जो गंगा रिवर है उसको रेजोनेट करने का एक प्रयास है, तो इसको one of the top 10 world restoration flagships to revive the natural world, जो प्राकृतिक संसार है, जो प्राकृतिक दुनिया है, उसको रिवाइव करने के लिए जो top 10 world restoration flagships initiatives चल रहे हैं उनमें जगह दी है नमामि गंगे को। आपको बता दिए अवार्ड रिसीव किया गया है नमामि गंगे के जो डायरेक्टर जनरल हैं जी अशोक कुमार द्वारा। कहाँ पर? देखिए मॉन्ट्रियल कनाडा में 15th conference of parties to the convention on biodiversity, इसका फंक्शन हुआ है, यहीं पर ये अवार्ड दिया गया है। तो ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है कि 15th conference of parties to the convention of biodiversity ये कहाँ हुआ? मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ है। किस दिन हुआ? 14 दिसंबर को हुआ, जिस दिन वर्ल्ड रिस्टोरेशन डे मनाया जाता है। आपको जानना चाहिए ये अब जो नमामि गंगे जो इनिशिएटिव है ये अब एलिजिबल होगा यूएन की ओर से सपोर्ट, फंडिंग और टेक्निकल एक्सपर्टीज प्राप्त करने के लिए। नमामि गंगे प्रोग्राम साल 2014 में लॉन्च किया गया था। Who has been appointed as the inaugural CEO of the organizing committee for the 2032 Olympic and Paralympic Games in Brisbane? Brisbane में 2032 ओलंपिक और पैरालंपिक खेलों के लिए आयोजन समिति के CEO के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है सैंडी हुक। तो देखिए अमेरिकन एग्जीक्यूटिव है सैंडी हुक, इन्हें जो 2032 ओलंपिक एंड पैरालंपिक गेम्स के लिए ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है उसका CEO नियुक्त किया गया है ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। और आपको ये जानना चाहिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने 2032 के जो गेम्स हैं वो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया को अलॉट किए हैं। और आपको बता दें इससे पहले ऑस्ट्रेलिया दो बार समर ओलंपिक्स होस्ट कर चुका है, एक बार मेलबर्न में 1956 में और सिडनी में साल 2000 में। Which city has made solar panels mandatory for new homes built after 2025? किस शहर ने 2025 के बाद बनने वाले नए घरों के लिए सोलर पैनल अनिवार्य कर दिया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी टोक्यो है। तो देखिए जापानीज कैपिटल टोक्यो की जो लोकल असेंबली है उन्होंने एक न्यू रेगुलेशन पास किया है जिसमें ये कहा गया है कि अप्रैल 2025 के बाद जो भी न्यू हाउसेस बनेंगे टोक्यो में लार्ज स्केल होम बिल्डर्स द्वारा, वहाँ पर सोलर पावर पैनल्स इंस्टॉल करना मैंडेटरी है ताकि जो हाउस होल्ड कार्बन एमिशन है उसमें कट लाया जा सके। आपको बता दें जापान 5वें नंबर पर यदि हम वर्ल्ड के लार्जेस्ट कार्बन एमिटर जो देश हैं उनके बारे में बात करें, उनमें 5th position पर है जापान।
जापान की बात करें, प्राइम मिनिस्टर फूमियो किशिदा है, कैपिटल टोक्यो है, करेंसी जापानीज येन है, आप सभी जानते हैं। In December, G7 approved 15.5 billion US dollar deal with which country to help cutting climate damaging pollution? दिसंबर में G7 ने जलवायु हानिकारक प्रदूषण को कम करने में मदद करने के लिए किस देश के साथ 15.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर के सौदे को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन सी वियतनाम है। तो आपको जानना चाहिए ग्रुप ऑफ 7 मेजर इकोनॉमीज ने नॉर्वे और डेनमार्क के साथ मिलकर वियतनाम को 15.5 बिलियन US dollars की मदद देने की घोषणा की है, ताकि जो वियतनाम है ये जो कोल पावर से रिन्यूएबल एनर्जी की ओर अग्रसर हो सके और इसका जो क्लाइमेट डैमेजिंग पॉल्यूशन है उसमें भी कट लाया जा सके। आपको बता दें इसका एम ये है कि जो वियतनाम है वो अपना एमिशन रिड्यूस करे और 2050 तक नेट जीरो अचीव कर सके। आपको बता दें भारत इस इनिशिएटिव का विरोध करता हुआ आया है। किस इनिशिएटिव का? इसका जो हम पढ़ने वाले हैं जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप। तो इसका नाम है जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप। इसके तहत क्या है, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं या G7 countries हैं, ये जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनकी मदद कर रही है कि वो जो है कोल एनर्जी से जो है रिन्यूएबल एनर्जी की ओर अग्रसर हो सके। तो आपको बता दें वियतनाम को जो ये है 15.5 बिलियन US dollar जो दिए जा रहे हैं ये इस जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप के तहत ही दिए जा रहे हैं। इसी तरह का एक एग्रीमेंट पिछले साल साउथ अफ्रीका के साथ भी लॉन्च किया गया था और इंडोनेशिया के साथ भी जो है साइन किया गया पिछले महीने नवंबर में। अब ये दिसंबर में साइन किया जा रहा है वियतनाम के साथ। वियतनाम के बारे में बात करें, कैपिटल हनोई है, यहाँ की करेंसी आप जानते हैं Vietnamese dong. Which company has partnered with Viasat to deliver satellite internet access to 10 million people across the world by 2025? किस कंपनी ने 2025 तक दुनिया भर में 10 मिलियन लोगों को सैटेलाइट इंटरनेट एक्सेस देने के लिए वाईसेट के साथ साझेदारी की है? सही आंसर ऑप्शन सी माइक्रोसॉफ्ट है। तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट ने अनाउंस किया है कि हमने ग्लोबल कम्युनिकेशन कंपनी वाईसेट के साथ एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत 2025 तक हम वर्ल्ड में 10 मिलियन पीपल को इंटरनेट एक्सेस प्रोवाइड कराएंगे सैटेलाइट के थ्रू। अच्छा, वियासेट ये फर्स्ट सैटेलाइट पार्टनर बन गया है जो माइक्रोसॉफ्ट के एयरबैंड इनिशिएटिव के साथ कार्य कर रहा है। बाकी माइक्रोसॉफ्ट के बारे में आप जानते हैं, chairman and CEO Satya Nadella है, हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड स्टेट्स में है। फाउंडर्स कौन रहे? Bill Gates and Paul Allen. Hinduja group will invest 35,000 crore rupees in which state? Hinduja समूह किस राज्य में 35,000 करोड़ रुपए का निवेश करेगा? सही आंसर ऑप्शन सी महाराष्ट्र है। तो आपको जानना चाहिए हिंदुजा ग्रुप ये 35,000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगा महाराष्ट्र में। इसके लिए हाल ही में एक MOU sign किया गया है स्टेट गवर्नमेंट और हिंदुजा ग्रुप के बीच में in the presence of chief minister Eknath Shinde. तो 11 सेक्टर्स को यहाँ पर आइडेंटिफाई किया गया है जिसमें इन्वेस्टमेंट करेगा Hinduja group.
India beat which country in the final and win their third successive T20 blind cricket world cup? Bharat ने फाइनल में किस देश को हराकर लगातार तीसरा T20 नेत्रहीन विश्व कप जीता? सही आंसर ऑप्शन सी बांग्लादेश है। तो जानिएगा भारत ने बांग्लादेश को 120 रन से हराया है फाइनल में और अपना तीसरा successive T20 world cup for the blind title जीत लिया है एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में। इससे पहले भारत साल 2012 और 2017 में ये T20 world cup for blind जीत चुका है। Which country has launched a group of friends to promote accountability for crimes against peacekeepers? शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों के लिए जवाबदेही को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है इंडिया। तो आपको जानना चाहिए भारत ने ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स लॉन्च किया है ताकि जो पीस कीपर्स हैं, जो शांति दूत हैं, उनके खिलाफ जो क्राइम्स होते हैं उसके लिए अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सके। तो न्यू दिल्ली में एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर एस जयशंकर ने इसको लॉन्च किया है और ये भी कहा है कि जल्द ही एक डेटाबेस हमारे पास होगा जिसमें जो भी ब्लू हेलमेट्स हैं उनके खिलाफ जो भी क्राइम्स हो रहे हैं उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है। अब यहाँ पर ये बात जानिएगा, ब्लू हेलमेट्स जो यूएन पीस कीपर्स हैं ना उनको ब्लू हेलमेट्स बोलते हैं। ये क्वेश्चन एक बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ब्लू हेलमेट्स किसे बोलते हैं, यूएन पीस कीपर्स या फिर और भी 2-3 ऑप्शंस उसमें बनाए गए थे किनको बोलते हैं, तो उनमें एक ऑप्शन ये भी था यूएन पीस कीपर्स। तो आंसर यही होगा, ब्लू हेलमेट्स किसको बोलते हैं, यूएन पीस कीपर, जो शांति दूत होते हैं। तो इसमें Bharat, Bangladesh, Egypt, France, Morocco, Nepal ये सभी सह अध्यक्ष रहने वाले हैं ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स में। और जो पीस कीपर्स के खिलाफ जो क्राइम होता है उसके लिए अकाउंटेबिलिटी फिक्स यहाँ पर की जा सकती है। आपको जानना चाहिए group of friends represent the political will of member states, particularly of the troop and police contributing countries. देखिए जो यूनाइटेड नेशंस में जो अपनी पुलिस भेजता है ना, अपने सैनिक भेजता है, तो उनका एक ग्रुप है। ये एक पॉलिटिकल will को दर्शाता है कि आप जो इनके खिलाफ क्राइम्स होते हैं, जो वायलेंस होता है ब्लू हेलमेट्स के खिलाफ, उसके लिए आप कितना अकाउंटेबिलिटी फिक्स कर सकते हैं। तो United Nations Security Council resolution 2589, इसके तहत जो मेंबर्स स्टेट्स हैं तो उनको इस तरह की एक अपील की जाती है कि आप अप्रोप्रिएट मेजर्स लें ताकि जो यूएन पीस कीपर्स हैं उनकी किलिंग में जो लोग शामिल हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सके। तो ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर हम देखेंगे। Vijay Diwas celebrated on which day? 16 December. Murudeshwara temple is in which state? Karnataka. In which country has the US Space Force established a unit recently at the Osan Air Base? Answer is South Korea. Bad loans worth rupees 10 lakh crore have been written off by the banks during the last 5 financial years. Who has been appointed as the managing director of National Dairy Development Board? Minish Shah. Which satellite maker became the first Indian space tech startup to close 3.5 million US dollar seed funding round at fastest clip? Answer is GalaxEye. Which bank filed an insolvency application against Zee Entertainment Enterprises for initiating a corporate insolvency resolution process? Answer is IDBI Bank. The FCRA license of how many NGOs were cancelled by the government between 2019 and 2021 for alleged violation of the law? Answer is 1811. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिएगा। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। What is the recently released mascot for India Customs? Which insurer has launched Guaranteed Fortune Plan? PVR Cinemas has launched the first director's cut in South India in which city? The old pension scheme guarantees pension at of the last on basic pay. इसमें आपको परसेंटेज बताना है, 75%, 50%, 25%, इस तरह से इसका आंसर रहेगा। What will be the reference date for the 2021 census of India, also the 16th Indian census? Who will take over the Chief Executive Officer of Deloitte India from 1st April 2023? Ministry of Electronics and Information Technology Startup Hub and which company have announced applications invitation for AppScale Academy's class of 2023? Teodoro Obiang Nguema Mbasogo is the longest serving president of any country ever, in power since 1979. Which country's president is he? किस देश के प्रेसिडेंट है ये आपको बताना है, अब तक के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट हैं। तो ये 8 क्वेश्चंस के आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे current affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स साथ हमारे current affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.